हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का अपनी चैनल के ऊपर, जहां पे इंजीनियरिंग वाले बच्चे सीधा योयो के साथ बोल रहे हैं मचाओ मचाओ, क्योंकि भाई साहब engineering physics की कहानी दिन ब दिन आगे बढ़ रही है। ऐसे टॉपिक शुरू किए जो आपको बाबा जी का दरबार छोड़ के कहीं नहीं मिलने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं laser and fibre optics के नेक्स्ट सेशन को। प्रीवियस सेशन में अपन ने क्या देखा, स्पॉन्टेनियस एमिशन क्या होता है, कितना एनर्जी वो छोड़ेगा, कौन से बैंड के ऊपर छोड़ेगा, ये सारा सब कुछ अपन ने देखा था। इस सेशन के दौरान अपन ने देखना है एमिशन का दूसरा टाइप, उसकी बेसिक वाली डायग्राम और बेहतरीन वाला दोनों के बीच में का डिफरेंस, ये सारा सब कुछ देखेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपकी प्यार मोहब्बत और इश्क बोलेगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब हो जाना चाहिए। अपने कॉलेज के ग्रुप्स में अपने वीडियोस को जरूर शेयर करिए, क्योंकि ये फिजिक्स की कहानी बहुत ही कम जगह पे आपको देखने मिलेगी और कॉन्सेप्चुअली तो बाबा का दरबार है ही। और जिनके साथ शेयर किया है पकड़ पकड़ के वाली सब्सक्राइब हो जानी चाहिए। WhatsApp group, Telegram channel, WhatsApp channel, Instagram handle, सबका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। नाम तो आप जानते ही हो, काम तो अपना कितना बेहतरीन होता है वो तो आपने देख रहे ही हो। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने एमिशन के नेक्स्ट टाइप के अंदर। टाइप क्या है? Stimulated emission. स्पॉन्टेनियस एमिशन में तुरंत रिलीज करता है। स्टिम्युलेटेड एमिशन क्या होता है देखते हैं, थोड़ा ध्यान से पढ़ते हैं। ये थियरी नोट्स भी आपको मिलेंगे FADU engineer एप्लीकेशन के अंदर। अपने चैनल का जो नाम है उसी नाम का एप्लीकेशन प्ले स्टोर और आईओएस के ऊपर अवेलेबल है, तो जरूर उसे भी डाउनलोड करिए। एब्सोल्युटली फ्री में ये नोट्स आपको मिल रहे होंगे। चलिए, तो an atom whoever is in excited state, कोई भी एटम होने जो जो एक्साइटेड स्टेट पे बोलेगा तो E2 लेवल पे जाके बैठा है, need out, okay, need out wait for a spontaneous emission, मतलब उसको थोड़ा सा समय लेना पड़ता है स्पॉन्टेनियस एमिशन को ढूंढने के लिए या उसको परफॉर्म करने के लिए। सो, ये जो टाइम होता है ना, there exist an additional possibility. अब ये टाइम के दौरान कुछ एडिशनल पॉसिबिलिटी हो सकती है according to which an excited atom can make a downward transition and emit a radiation. अब देखो एक्साइटेड स्टेट में हमें पता है कि कोई भी चीज ज्यादा देर तक नहीं रह सकती, फिर वो हमारा बिल्कुल भी एटम होने दो या हमारा इलेक्ट्रॉन या कोई भी चीज होने दो, वो एक्साइटेड स्टेट पे ज्यादा देर नहीं रुक सकती। तो ये क्या करेगी, डाउनवर्ड पोजीशन पे आने की कोशिश करेगी, और जब ये डाउन स्ट्रीम पे आएगी, E2 से E1 level पे आएगी, तो उस समय पे ये रेडिएशन को एमिट करेगी। ओके, और फोटॉन ऑफ एनर्जी, जब ये एनर्जी रिलीज की जाएगी, और photon of energy H V is equal to E two minus E one, ये अपन ने प्रीवियस सेशन में भी देखा था, जिसको हम फोटॉन एनर्जी कहते हैं जनाब। Can induce the excited atom, can induce excited atom to make a downward transition, releasing the energy in the form of photon. मतलब क्या है इसका, एक induced excited atom can make, एक इंड्यूस्ड मतलब जो इंड्यूस्ड है उस E2 पोजीशन पे वो डाउनवर्ड ट्रांजिशन कर सकता है और करते करते रिलीज कर सकता है अपने एनर्जी को in the form of what, radiation. Absolutely perfect, and जिसको हम फोटॉन भी कह सकते हैं। Hence the interaction of a photon, interaction of a photon with the excited atom triggers the excited. देखो सिंपल है यार, ऑलरेडी एक्साइटेड एटम E2 लेवल पे मौजूद है, फोटॉन आ रहा है जिसको डाउनस्ट्रीम करना है, अब ऐसे सिचुएशन पे ट्रिगर हो जाएगी, समझ रहे हो, atom triggers the excited atom to drop the lower energy state, giving up a photon, giving up a photon जो in the form of radiation होगा। This phenomena is called forced emission और स्टिम्युलेटेड एमिशन। कैसे होता है? फोर्स्ड एमिशन और स्टिम्युलेटेड एमिशन। ओके, इसकी बेसिक सी डायग्राम देखते हैं यार। देखिए फोर्स एमिशन, अभी फोर्स लगेगा तो ऑब्वियसली वहां पे थोड़ी ज्यादा एनर्जी आपको रिलीज होते हुए नजर आएगी। आप देख सकते हो ये मेरा E2 लेवल है जिसको हम एक्साइटेड स्टेट कह सकते हैं, एक्साइटेड स्टेट कह सकते हैं यहाँ पे, और ये हमारा E1 लेवल है जो लोअर एनर्जी स्टेट कह रहे हैं। देखो ये डाउनवर्ड की तरफ जा रहा है, ओके, डाउनस्ट्रीम हो रहा है। तो ऐसे सिचुएशन में जो पहले वाली थी वो HF थी, है ना, HF थी, अब वो हो जाएगी 2HF, क्योंकि फोटॉन का भी उसके साथ इंटरेक्शन होना है, तो बिल्कुल भी एक एक्स्ट्रा फोटॉन वहां पे रिलीज किया जाएगा in the form of what, radiation. And इसी फिनोमिना को कह सकते हो फोर्स्ड एमिशन, जो जबरदस्ती से किया गया फोर्स्ड एमिशन और स्टिम्युलेटेड एमिशन। अब ये दोनों जो एमिशन है, spontaneous emission and stimulated emission, इनके बीच में एक बेहतरीन वाला डिफरेंस होता है यार। ये डिफरेंस कई सारी यूनिवर्सिटीज में पूछा जाता है, ध्यान से बेहतरीन तरीके से मैंने लिखा है, एक बार पढ़ते हैं यार इसको। चलिए, difference between the emissions. I knew it, कुछ पार्ट मेरे पीछे छुपेगा लेकिन इसकी थियरी नोट्स आपको मिलेगी, जरूर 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 मिलेगी। चलिए, स्पॉन्टेनियस एमिशन और स्टिमुलेटेड एमिशन। स्पॉन्टेनियस एमिशन में पहला पॉइंट क्या है? ऑब्वियसली उसकी कॉन्सेप्ट है यार, समझ रहे हो। The transition of an electron.
बड़ी ध्यान से, transition of an electron from an excited to a ground state happens as a result of natural tendency of an electron without any external agent. कोई भी बाहर की दुनिया का फोर्स वगैरह लगा के वो एक्साइटेड से ग्राउंड स्टेट पे नहीं आता, उसका एक नेचुरल टेंडेंसी है, इसके वजह से वो नीचे की तरफ आता रहता है। Absolutely. Next one, what is stimulated emission then? Stimulated emission है क्या? ऑब्वियसली यहाँ पे एक्स्ट्रा बाहर का लगाना पड़ता है। देखिए क्या है, stimulated emission of a radiation is a process where the photons are used to generate, photons use किए जाते हैं बाहर से to generate other photons that have exact phase and wavelength as that of parent photon, ताकि वो बिल्कुल भी फोर्स तरीके से अपने ग्राउंड स्टेट पे आ जाए, डाउन स्ट्रीम कर जाए। And that is the main reason, that is the bigger difference between both of them कि स्पॉन्टेनियस में एक्सटर्नल एजेंट की जरूरत नहीं होती, वो नेचुरल टेंडेंसी के वजह से नीचे आता है, तो वहां पे समय देने की जरूरत नहीं पड़ती है। स्टिमुलेटेड एमिशन में आपको एक्स्ट्रा फोटॉन लगाना पड़ता है, okay, which is in exact phase and wavelength to that of the original photons. समझ रहे हो? नेक्स्ट वन, अभी कहां कहां पे ये फिनोमिना यूज होता है ना, ये जानना बहुत जरूरी है। दिस फिनोमिना मतलब स्पॉन्टेनियस वाला, this phenomena is used in LEDs, fluorescent tubes. आपने देखा होगा कि यार वो अपने आप ही चलते हैं कभी-कभी, तो इसका मतलब क्या है, कोई एक्सटर्नल एजेंट की वहां पे जरूरत नहीं है, वो अपने आप ही चलते रहेंगे। Okay, next one, stimulated emission क्या होती है? This is a key to form a laser beam. भाई साहब बाहर से जब आप फोटोन डालोगे, इंटरेक्शन होगा, तभी तो एक लेजर बीम निकलेगी, और ये एक्चुअल रीजन है अपने लेजर बीम को फॉर्म करने का। देखो कितने बेसिक से मैं आपको लेकर जा रहा हूं, लेजर बीम फॉर्म कैसे होती है वहां से शुरुआत करेंगे, फिर FIBER OPTICS की तरफ भी जाएंगे। ओके, बढ़ते आगे, next one, no multiplication of photons takes place. Obviously बाहर का कोई फोटोन आ ही नहीं रहा है तो मल्टीप्लिकेशन ऑफ फोटोन होगा ही नहीं, लेकिन अपने स्पॉन्टेनियस में होता नहीं है, स्टिम्युलेटेड में ये जरूर होगा, that is multiplication of photons obviously takes place. Okay, this emission मतलब spontaneous, this emission can not be control. आप कंट्रोल नहीं कर सकते, बाहर से फोटोन ही नहीं डाल रहे हो तो कंट्रोल कहां से करोगे जनाब, समझ रहे हो मेरी बात को। एंड दूसरा वाला जो है stimulated emission can be controlled effectively, because बाहर से जो फोटोन, जो भी चीजें आप डाल रहे हो, एक्सटर्नल एजेंट जो डाल रहे हो उसको कंट्रोल कर लो, एमिशन अपने आप कंट्रोल में आ जाएगा। कड़क वाला यार, वापस से वही point, no external stimuli, stimuli बोलेगा तो एटम है ना, required, this cause due to external stimuli itself, वो खुद से नहीं हो पाएगा। कौन सा वाला? स्टिम्युलेटेड वाला। स्पॉन्टेनियस के लिए एक्सटर्नल स्टिम्युलाई की जरूरत नहीं होती। So these are the main 5 points which can distinguish, which can differentiate between spontaneous emission and stimulated emission. तो ये असली कहानी है सारे एमिशंस की। एमिशन क्या होता है, उसके दोनों टाइप्स क्या होते हैं, उसकी शॉर्ट नोट क्या होती है, उसका डिफरेंस क्या होता है, सारा का सारा हमने बता दिया इन वीडियोस के माध्यम से। थोड़ा आगे जाएँगे, पॉपुलेशन इन्वर्जन भी देखेंगे और FIBER OPTICS के बारे में भी पढ़ेंगे, लेकिन तब तक अपने चैनल के साथ बने रहिए। ढेरों सारा प्यार की जरूरत है, फटाफट से लाल वाला बटन अभी के अभी दब जाना चाहिए और वीडियोस को जरूर शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care and thank you so much guys.